Hello guys, welcome back to my channel smart study. आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर वन करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। ये वर्कशीट सिक्स अप्रैल 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. Let us know the number. Worksheet शुरू करने से पहले बच्चे मैं आपको एक बात बता देती हूँ, इसमें जो भी वर्कशीट में चेंजेस आ रहे हैं, क्योंकि ये वर्कशीट अभी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि लास्ट ईयर की सेम वर्कशीट है, लेकिन जिस वर्कशीट में चेंज आ रहा है वो वर्कशीट मैं फिर से बनाकर अपलोड कर रही हूँ। और जहाँ पे वर्कशीट सेम है, जो लास्ट ईयर अपलोड हुई है और सेम अभी अपलोड हुई है, वो वर्कशीट आपको इजीली चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। उसके लिए नई वीडियोज़ नहीं बनाई जाएंगी, उसके लिए पुरानी वीडियोज़ है, आप ईजिली वहाँ पर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। आप टाइटल जब भी डिस्क्रिप आप टाइटल डालेंगे तो आपको वो वर्कशीट में डेट डाल दी जाएगी, जिस डेट की आज की, जैसे मान लो कि सिक्स तारीख की कोई वर्कशीट है तो छः चार दो हज़ार इक्कीस करके वहाँ पर लिखा होगा, मतलब कि ये सेम वर्कशीट है और उस वर्कशीट में सेम लिखा होगा, उस वर्कशीट के जो टाइटल है उसमें सेम लिखा होगा। It mean कि ये वर्कशीट क्या है, सेम है, चाहे ये पहले अपलोड कर दी गई है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि जो वर्कशीट सेम है वो आप पिछली वीडियो से आराम से देख सकते हो। और जहाँ पर भी चेंजेस है, जैसे कि इस वर्कशीट में चेंज था तो इसके लिए ये नई वर्कशीट बनाई जा रही है। तो आइए शुरू करते हैं वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं worksheet. Dear student, welcome to eighth class. This is your first worksheet. We will learn more about the number of the worksheet. हम क्या करेंगे इसमें, वर्कशीट्स में हम नंबर्स के बारे में जानेंगे। तो आइए देखते हैं, बहुत इजी है ये वर्कशीट। सबसे पहले natural numbers, the number which are use to count the thing that are called natural numbers. तो ऐसे नंबर्स जिसमें नेचुरल नंबर्स देखो किसे कहा जा सकता है, जिससे हम काउंटिंग कर सकते हैं। अगर हमारे पास में दस पंद्रह चीज़ें हैं और उसे हमें काउंट करना है तो हम करेंगे वन टू थ्री ना। तो ये जो नंबर्स हैं ये क्या होते हैं, नेचुरल नंबर्स। ध्यान से समझो, जिस नंबर से हम किसी भी चीज़ की काउंटिंग कर सकते हैं वो होते हैं नेचुरल नंबर्स। तो देखो यहाँ पे हो जाएगा ये वन टू थ्री, ये क्या हो जाएंगे, इसको आगे तक लेके जाओ four five six seven ten hundred thousand, तो ये क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे नेचुरल नंबर। होल नंबर, ध्यान से समझो होल नंबर क्या है। अगर किसी नंबर के आगे ये, अगर ये जो नेचुरल नंबर है इनके आगे हम जीरो भी ऐड कर देते हैं, हम जीरो लिख देते हैं जीरो वन टू थ्री, तो ये क्या हो जाएंगे, होल नंबर। ये क्या हो जाएगा, होल नंबर। नेक्स्ट है integers. When we add negative number in the set of the whole number, अगर हम क्या कर देते हैं इसी होल नंबर के साथ में नेगेटिव नंबर को भी ऐड कर देते हैं तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा इंटीजर्स। जैसे कि जीरो वन टू थ्री, हमने इसमें ऐड कर दिया minus one minus two and minus three, तो ये क्या हो जाएगा, इंटीजर्स। नेक्स्ट है rational number. All number which can be written in P form of P Q where P and Q are integers and Q can never be equal to zero. अब किसी भी नंबर को अगर हम डिवाइडेड बाय में हम क्या कर सकते हैं, उसको पी क्यू के फॉर्म में हम पी क्यू की फॉर्म में हम उसको अरेंज कर सकते हैं, तो वो नंबर कैसा हो जाएगा, रैशनल नंबर। जैसे कि हम लिख देते हैं वन बाई टू, है ना, हम लिख देते हैं टू बाई वन, है ना, हमने लिख दिया थ्री बाई टू, है ना। इस तरह का कोई भी नंबर है जिससे हम क्या कर सकते हैं, जिसे हम पी क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, वो क्या हो जाएगा, रैशनल नंबर। और यहाँ पे क्यू की वैल्यू पी और क्यू, ये क्यू की वैल्यू कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकती, इस बात का ध्यान रखेंगे। Five is rational number because we can five by one which is in the form of P Q. अगर आपके सामने फाइव लिखा गया है तो वो क्या है, एक रैशनल नंबर है, ये ध्यान रखेंगे। फाइव क्या है, एक रैशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि हम फाइव बाय वन भी लिख सकते हैं ना, तो ये क्या हो गया, एक रैशनल नंबर भी हो गया, होल नंबर भी हो गया, नेचुरल नंबर भी हो गया, इंटीजर्स भी हो गया ना। तो ये सब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा रैशनल नंबर भी, इसे हम कह सकते हैं। एक बार फिर हम इजीली इसको समझते हैं। नेचुरल नंबर मतलब जब भी कुछ भी काउंटिंग करनी हो तो वन वन टू थ्री, है ना, ये सब क्या हो जाएगा, नेचुरल नंबर। अगर हम इसमें जीरो ऐड कर देते हैं तो जीरो वन टू थ्री, ये क्या हो जाएगा, होल नंबर। अगर इसके अंदर हम नेगेटिव नंबर्स भी ऐड कर देते हैं, हम लिख देते हैं इंटीजर्स में हम लिख देंगे जीरो वन टू माइन, यहाँ हम लिख माइनस वन माइनस टू, तो ये क्या हो जाएगा, इंटीजर्स। उसके बाद रैशनल नंबर अगर हम पी क्यू के फॉर्म में लिखते हैं, हमने लिख दिया two by three, two by one हम लिख देते हैं, हम थ्री बाई टू लिख देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा हमारा रैशनल नंबर। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है, देखो क्या क्या है, जीरो प्लस नेचुरल नंबर क्या होगा, जीरो प्लस नेचुरल नंबर क्या हो जाएगा, होल नंबर। क्या बन जाएगा, होल नंबर। तो हम लिख देंगे यहाँ पर होल नंबर। हमने अभी देखा था कि जीरो अगर नेचुरल नंबर में जीरो ऐड कर दे तो वो क्या बन जाता है, होल नंबर। नेक्स्ट देखिए क्या कहते हैं, question number one, from the rational number given below in circle and circle those number which are also an integers. Okay, क्या कहा जा रहा है कि ऐसे नंबर्स को यहाँ पे रैशनल नंबर दिए गए हैं, रैशनल नंबर में ऐसे नंबर को छांटना है जो क्या हो, इंटीजर्स भी हो। तो देखो यहाँ पे दिया गया है टू, हम लेते हैं टू। अब ये टू रैशनल नंबर कैसे है, क्यों अगर हम टू के नीचे वन लगा देते हैं, वन दिया है, वन के नीचे भी हम वन लगा देते हैं, पी क्यू के फॉर्म में आ गए ये नंबर, है ना, पी क्यू के फॉर्म में आ गए, तो ये क्या हो गए, रैशनल नंबर भी हो गए। तो हमें ऐसे नंबर देखने हैं जो रैशनल नंबर भी हो और साथ में इंटीजर्स भी हो। तो हम लिख देंगे, इसमें क्या क्या लिखोगे बताओ, क्या क्या आएगा, वन, एक सेकेंड हम सर्कल अच्छा सा करते हैं, देखते हैं ज़रा अच्छे से समझ के करना है। One two minus five nine six minus seven and zero, ये सब क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे रैशनल नंबर भी एंड इंटीजर्स भी। ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर। आप कैसे करेंगे, क्वेश्चन लिखेंगे पूरा, ये लिखेंगे, उसके बाद इसका आंसर लिख देंगे। यहाँ पे लिख देंगे one two minus five nine six minus seven and zero. ठीक है, इस तरह से इसका आंसर लिख के सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, is zero is a rational number, लिख देंगे यस, बिल्कुल जीरो क्या है, एक रैशनल नंबर है, आप लिखेंगे यस, अरे यस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या आएगा।
Write any five rational number while are not the integers, जो क्या हो इंटीजर्स ना हो। तो देखो ऐसे नंबर में क्या होगा, जो हम ऐसे नंबर जिसमें क्या होगा पी क्यू के फॉर्म में जो अच्छे से अरेंज ना हो सके, जो क्या हो जिसका जिसको डिवाइड करने पर इंटीजर्स ना आए, तो वो क्या हो जाएंगे, वो हो जाएंगे रैशनल नंबर। क्या write any five rational number, five rational number तो हो बट इंटीजर्स ना हो। तो इसमें हम क्या लिखेंगे, देखो one by three, three by five, five by seven, seven by nine और नाइन बाई इलेवन। तो ये नंबर्स क्या है, ये नंबर क्या है, रैशनल नंबर तो है बट इंटीजर्स नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखो जैसे कि मैंने लिखा यहाँ पे वन बाई थ्री, जब वन बाई थ्री को हम सोल्व करेंगे तो क्या होगा, जो आंसर है वो क्या होगा, पॉइंट्स में आंसर आएगा। हमें यहाँ पे पॉइंट्स में आंसर आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, इंटीजर्स नहीं होंगे, पॉइंट्स वाले नंबर इंटीजर्स नहीं होंगे। जब डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर से बड़ा होगा तो क्या होगा, आंसर पॉइंट में आ जाएगा, और जब ऐसा होगा तो वो इंटीजर्स नहीं होगा। तो ये सारे क्या है, इन सब में क्या आएगा, पॉइंट्स में आंसर आएगा, इसलिए इंटीजर्स नहीं है। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। एक बार फिर बता देती हूँ आपको, सारी वर्कशीट्स के वीडियो अवेलेबल होंगे यहाँ पे। जो वर्कशीट चेंज हुई है, जिसमें थोड़ा सा चेंजेस आए हैं, वो वर्कशीट आपको यहाँ पर वापस से करवाई जाएगी, लेकिन जो वर्कशीट सेम है वो आपको एज it is पहले के वीडियो से भी मिल जाएगी। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.